हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके पास ESIC number है तो कैसे आप अपने ESIC number को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, ESIC को एक्टिवेट करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ESIC हमें मेडिकल फैसिलिटी प्रदान करता है जो कि हमें काफ़ी ज़रूरी है हमारे फैमिली मेम्बर्स के लिए। तो दोस्तों, ऐसे में क्या होता है कि हमें अपना ESIC का जो नंबर है उसे एक्टिवेट करना बहुत कंपलसरी है। तो वही आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास ESIC number है तो कैसे आप अपने ESIC number को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, पहला था कि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो सारे डिपेंड रहते थे एम्प्लॉयर के पास। अगर उनका एम्प्लॉयर काम नहीं करेगा तो एम्प्लॉयज़ का काम भी नहीं हो पाएगा। लेकिन दोस्तों, अब ऐसा नहीं है। एम्प्लॉयज़ के लिए भी ESIC ने काफ़ी कुछ फैसिलिटी प्रदान की है जिसकी मदद से एम्प्लॉयज़ खुद स्वयं अपना काम ESIC के अंदर कर सकता है। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर हमें ESIC number कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, जहाँ भी आप काम करते हैं, जिस भी कंपनी में आप काम करते हैं, वहाँ पर आप अपने एम्प्लॉयर से बोलिए कि सर हमें हमारा ESIC number दिया जाए जिससे हम अपना ESIC number activate कर सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे हम अपने ESIC number को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, अभी हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और दोस्तों यहाँ पर आपको गूगल में सर्च करना है ESIC। दोस्तों, जैसे ही आप ESIC search करते हैं आपको पहली ही लिंक पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, ये मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिनको पता नहीं है कि कैसे ESIC की साइट ओपन की जाती है। यहाँ से आपको क्रॉस करना है। क्रॉस करने के बाद दोस्तों आपको सर्विसेज में जाना है और यहाँ पर जैसे ही आप जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर। हमें एम्प्लॉयज़ वाले पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको आईपी पोर्टल पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ही आपने ओके पर क्लिक किया तो आपको ESIC का ऑफिशियल पेज यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और दोस्तों इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर भी आप इसे डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद ESIC का ऑफिशियल पेज आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, अब हमें क्या करना है, हमें अपना ESIC number activate करना है। दोस्तों, जब तक हमारा ESIC number activate नहीं होगा, जब तक हम किसी भी सेवा का लाभ प्राप्त नहीं कर सकते। तो दोस्तों, अब आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि सर हमें ESIC number कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले अगर आप जिस भी कंपनी में काम कर रहे हैं तो वहाँ पर आप अपने एम्प्लॉयर से सबसे पहले दो चीज़ें ज़रूर लें, एक यूएन नंबर और एक ESIC number. ये आप अपने एम्प्लॉयर से ज़रूर ले लें। दोस्तों, आपके पास ESIC number है तो आपको यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा साइन अप करें, तो दोस्तों इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों, जैसे ही आपने साइन अप पर क्लिक किया तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको ESIC का नंबर, आपको डेट ऑफ बर्थ और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। दोस्तों, अगर आपको लैंग्वेज नहीं समझ में आ रही है अगर आपको कुछ दूसरी लैंग्वेज में ये साइन अप करना है तो दोस्तों यहाँ पर कुछ भाषाएं आपको देखने को मिलेंगी। दोस्तों 12 भाषाओं में आप यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं। जो भी भाषा अगर आपको सूट करती है उस लैंग्वेज में आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ESIC number डालना है। जो भी एम्प्लॉयज़ का ESIC number है वो यहाँ पर आप डाल दीजिए। दोस्तों ये जो पूरा प्रोसेस है एम्प्लॉय खुद कर सकता है, इसमें एम्प्लॉयर की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ESIC number डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना है। तो दोस्तों हमें चार चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। बेसिकली हमें तीन चीज़ों की आवश्यकता है यहाँ पर, एक ESIC number और डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको साइन अप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन अप पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा, वो OTP हमें यहाँ पर डालना है। दोस्तों जैसे ही आप OTP fill करेंगे तो आपको यहाँ पर सत्यापित करना है। दोस्तों अगर आप इंग्लिश में यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए दोस्तों आपसे पूछता है नया पासवर्ड सेट करें, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको अपने हिसाब से पासवर्ड बनाना है। जो भी पासवर्ड आप बनाना चाहें, ठीक है, वो पासवर्ड आपको यहाँ पर बनाना है। सबसे पहले देखिए आप समझ लीजिए कि पासवर्ड में न्यूनतम 8 वर्ड होने चाहिए, कम से कम एक अपर लेटर होना चाहिए, एक लोअर लेटर होना चाहिए और दोस्तों एक विशेष कैरेक्टर, स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम पासवर्ड बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमने पासवर्ड बना लिया है और यहाँ पर हम सबमिट कर देते हैं। जैसे ही हम यहाँ पर सबमिट करते हैं तो देखिए हमें बता देता है कि पासवर्ड अपडेट सक्सेसफुली। और दोस्तों अब हमें दोबारा से यहाँ पर लॉगिन करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक here पर क्लिक करते हैं तो दोबारा से वही पेज हमें देखने को मिल जाता है। अब आपको दोस्तों डायरेक्ट यहाँ पर अपना ESIC number डालना है और दोस्तों आपने जो पासवर्ड अभी बनाया था वही पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको कैप्चा फिल करना है और दोस्तों साइन लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपका ESIC का जो एम्प्लॉयज़ का जो पेज है यानी कि एम्प्लॉयज़ पोर्टल है वो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपका नाम, मोबाइल नंबर, ठीक है, आपकी डेट ऑफ बर्थ, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने ESIC के नंबर को एक्टिवेट कर सकते हैं। जैसे आप यूएन एक्टिवेट करते हैं ऐसे ही आपको ESIC activate compulsory है। दोस्तों जिन लोगों को ESIC की फैसिलिटीज़ लेनी है तो दोस्तों उन्हें ESIC number ज़रूर लॉगिन करना होगा, यानी कि उन्हें ESIC number अपना एक्टिवेट करके रखना होगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है, इसमें कोई जल्दबाजी में नहीं बताया, आपको एक एक स्टेप में बताया है। जो भी पहली बार ये वीडियो देखेगा उसको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। और दोस्तों अगर आपको नहीं समझ में आता है तो प्लीज़ आप दोबारा से वीडियो को देख सकते हैं, उसके बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। दोस्तों हम आपके लिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।